बस आप 20 रुपए खर्च कर लो। जी हाँ फ्रेंड्स, आप 20 रुपए खर्च करके अगर आप ये तेल बना लोगे ना तो आपको अपने बालों में कभी भी कुछ एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक्स्ट्रा कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने 20 रुपए आपको बहुत ज़्यादा बता दिए हैं, 20 रुपए भी आपके खर्च नहीं होंगे। अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं रेगुलर तौर पर तो आपके बालों की क्वालिटी दिन पे दिन आपकी अच्छी होगी। और आप अगर लंबे बालों की ख्वाहिश रखते हैं, जैसे कि मेरे लंबे बाल हैं, ऐसे ही लंबे बालों की ख्वाहिश रखते हैं, तो ये ख्वाहिश ज़रूर पूरी होगी, क्योंकि हमने इसमें कुछ ऐसी इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है जो आपके बालों को लंबा बनाने के साथ-साथ आपके बालों को रेशम जैसा सुंदर, चमकदार, घना और आपके बालों में किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने देगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस रेमेडी को अगर हफ्ते में 1 या 2 बार लगा लेते हैं तो रिजल्ट आपको गजब के मिलेंगे। अगर आप अपने बालों से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, आपने बहुत सारी रेमेडी इस्तेमाल कर ली है लेकिन आपको रिजल्ट जो है ज़ीरो मिल रहा है, तो आप इस तेल का ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। और जो भी हमने इसमें इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है वो आपके स्कैल्प के लिए, आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। हाँ, बस ये हो सकता है कि अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हो सकता है आप पे थोड़ा लेट वर्क करे या फिर किसी और पे जल्दी वर्क करे, बस ये चीज़ तो हो सकती है, लेकिन इसके रिजल्ट आपको ज़रूर से ज़रूर मिलेंगे। तो इस तेल के बेनिफिट क्या है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको बेनिफिट पता होंगे तभी तो आप इस तेल को बनाएंगे और अपने बालों में लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात तो यह है, अगर आप इस तेल का इस्तेमाल करते हैं तो जो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो बाल कमज़ोर होने की है। बाल कमज़ोर होते हैं तभी बाल टूटते हैं। तो इस तेल से आपकी जड़, एक एक जड़ जो है मजबूत होगी, जिससे आपका हेयर फॉल नहीं होगा और आपके बालों में एकदम जान सी आ जाएगी, जिससे कि आपके बाल जितने भी डैमेज हेयर हैं सारे रिपेयर हो जाएंगे, आपके रेशम जैसे बाल जो है चमकने लगेंगे और आपकी जो बालों की ग्रोथ है वो एकदम रॉकेट स्पीड से बढ़ेगी। जी हाँ फ्रेंड, सही सुना है आप, रॉकेट स्पीड से आपकी स्पीड बढ़ेगी, क्योंकि जितने भी आपके दो मुँहे बाल हो रहे हैं वो सारे आपके रिपेयर हो जाएंगे, आपके बाल हेल्दी हो जाएंगे। अगर दो मुँहे बाल होते हैं तो हमारे बालों की ग्रोथ है जो है रुक जाती है, बाल बढ़ते नहीं हैं। और जो एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है सफ़ेद बाल होने की, जो छोटे-छोटे बच्चे भी हैं, आ, कम उम्र में बाल सफ़ेद हो रहे हैं ना, तो ये इस समस्या से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। अब आपको बाल काले करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और नेचुरल तरीके से ही आपके बाल काले होना शुरू हो जाएंगे।
अगर आप भी बहुत ज़्यादा परेशान अपने सफ़ेद बालों से तो भी आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। रेगुलर इस्तेमाल करने से रिजल्ट आपको ये मिलेगा, आपके बाल इतने ही लंबे होंगे अगर रेगुलर तौर पर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं तो। और इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना है इसके लिए आपको वीडियो में पूरी तरीके से बने रहना है और इस रेमेडी को किस तरीके से एप्लीकेशन करनी है उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, बीच में वीडियो को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अगर आप वीडियो बीच में छोड़ देते हैं तो आपको जानकारी पूरी तरीके से नहीं मिल पाएगी। बस रेमेडी को आगे बढ़ाने से पहले, वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये रेमेडी थोड़ी बहुत भी यूज़फुल लगती है तो आप इस रेमेडी को, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स लोगों में ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी ये देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इंग्रेडिएंट जो हमें चाहिए वो है मेथी दाना। मेथी दाने की जितनी तारीफ की जाए बालों के लिए उतनी कम है। ये आपके बालों को लंबा भी बनाती है, घना भी बनाती है, गंजेपन को भी ख़त्म करती है। उसके बाद आपको लेना है करी लीव्स। अगर करी लीव्स आपके, आपके पास नहीं है, घर पर नहीं लगा हुआ है प्लांट, तो आप मार्केट से जाके इजीली 5 रुपए की ला सकते हैं। ठीक है, 5 रुपए में आपको बहुत ज़्यादा करी लीव्स भी मिल जाएगी। उसके बाद आपको चाहिए प्याज। प्याज आप छोटी सी गंठी ले लीजिए, किसी भी तरीके की प्याज ले सकते हैं, लाल सफ़ेद जो भी आपके घर पर मौजूद हो, और उसको अच्छे से छील लीजिए और छीलने के बाद इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद आप जो है इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए, जैसे भी आप काटना चाहें उस तरीके से काट लीजिए। तो हमने ये तीनों चीज़ें ली हैं, तो ये इसमें आपके 20 रुपए भी खर्च नहीं होंगे। अगर आप करी पत्ता ऑनलाइन फ्लिपकार्ट या अमेजोन से मंगाते हैं तो ज़रूर आपके 100-150 रुपये खर्च हो सकते हैं, लेकिन अगर आप बाज़ार से ही करी पत्ता लाएंगे तो आज सिर्फ ये 5 या छः रुपये, 5 रुपये में आपको बहुत ज़्यादा करी पत्ता मिल जाएगा। 10-15 रुपये की आप जो है मेथी दाना भी ला सकते हैं। वैसे तो हमारे किचन में मौजूद होता ही है ये सामान, तो मुझे नहीं लगता कि आपके 20 रुपये भी खर्च होंगे और बिना खर्च के आप अपने बालों को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हैं। तो ये तीन हमारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, इसमें से आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है। आप ये सोचें कि प्याज रहने देते हैं, करी पत्ता रहने देते हैं, मेथी दाना रहने देते हैं, ऐसा आपको कुछ नहीं करना, आपको ये तीनों चीज़ें ही चाहिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे कोई भी बर्तन रख दीजिए जिसमें आप इस ऑयल को बनाना चाहते हो। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कोकोनट ऑयल। मैंने तकरीबन आधे कटोरी जो है कोकोनट ऑयल लिया है। आप इसकी जगह ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं और इसकी जगह आप तिल का तेल भी ले सकते हैं। अगर आपके पास कोकोनट ऑयल नहीं है तो आप ऑलिव ऑयल और सेसमी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने ये तीनों चीज़ें जो ली थी वो इसमें हम ऐड कर देंगे।
प्याज में होता है सल्फर, जो हमारे हेयर फॉल के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है किसी भी वजह से, तो उसको रोकने के लिए सल्फर जो प्याज है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप मार्केट जाएंगे, अगर आप onion shampoo, onion hair oil ख़रीद के लाएंगे तो वो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं, पाँच सौ रुपये से तो कम होते ही नहीं है। अगर आप शैम्पू और तेल लेकर आते हैं तो आपके हज़ार रुपये तो पक्के हैं। तो हज़ार रुपये खर्च करने से अच्छा है जब आपके घर में प्याज मौजूद है तो क्यों ना खुद से ही आप इस तेल का, इसको तेल भी बना सकते हैं प्याज का, और शैम्पू भी बना सकते हैं घर बैठे, वो भी सिर्फ दस से या बीस रुपए में। लेकिन हम क्या करते हैं, हम बाज़ार जाते हैं, हज़ार पाँच सौ रुपये खर्च कर देते हैं और उसका कोई भी रिजल्ट नहीं मिलता है, फिर भी हमें कुछ भी महसूस नहीं होता है। लेकिन हम इस रेमेडी को बनाने के लिए दस बार सोचेंगे कि ये फ़ायदा करेगी या नहीं करेगी। जो आप पाँच सौ रुपये के प्रोडक्ट लेकर आते हैं तो आप ये सोच के नहीं लाते हैं कि ये हम पे वर्क करेगा, बस आपका मन करता है और ले आते हैं और इस्तेमाल कर लेते हैं। अगर उसका फ़ायदा रिजल्ट नहीं मिलता है तो भी आपको बिल्कुल जरा सा भी बुरा नहीं लगता है। लेकिन आप ये रेमेडी, आप कोई सी भी रेमेडी इस्तेमाल करते हो, अगर वो फ़ायदा नहीं पहुंचाती होगी ना तो आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। वो क्यों लगता है? आप फ्री में जो है आप अपने बालों की केयर कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा पेशेंस रखना होता है, है ना। तो पेशेंस रखिए, अच्छे से बालों की केयर कीजिए, अपना खान पान अच्छा रखिए, तो ज़रूर से ज़रूर आपके बालों की ग्रोथ होगी। अगर आपके बालों, बालों की क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर कर लीजिए, आपके बालों में सुधार आ जाएगा। करने से होगा, सिर्फ वीडियो को देखने से नहीं होगा या फिर रेमेडी को बनाने से नहीं होगा। अगर आप इस्तेमाल करेंगे, अच्छे से केयर करेंगे तो रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट जो है मिलेंगे ही मिलेंगे। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको पाँच से सात मिनट लगेंगे। आपको अच्छे से ये ब्राउन, जो आपने सारी चीज़ डाली है, प्याज, मेथी और करी पत्ता, तो अच्छे से ये ब्राउन हो जाने चाहिए, गोल्डन ब्राउन। अगर जैसे आप ते, हाई फ्लेम पे इस तेल को बनाते हैं तो इस जो हमने प्याज, करी पत्ता और मेथी दाना डाला है ना, उसके गुण हमारे तेल में नहीं आ पाएंगे। तो इसलिए इसको अच्छे से पाँच से दस मिनट तक अच्छे से पकाएं लो फ्लेम पे, इस तरीके से जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो बस जब इस तरीके से हो जाए तो उसके बाद आपको गैस को बंद कर देना है और इसको ठंडा होने के लिए रख देना है, ठीक है। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर उसके बाद जो है आपको छन्नी की मदद से या फिर किसी कपड़े की मदद से आपको छान लेना है। अब हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है क्योंकि अपने आप में ये बहुत ज़्यादा पावरफुल तेल बन के हमारा तैयार हो गया है। अब इसकी बस एप्लीकेशन करनी है। आप एप्लीकेशन जो है ओवरनाइट भी कर सकते हैं, मतलब ओवरनाइट के लिए इस तेल को अपने बालों में रख सकते हैं।
पूरी रात के लिए। अगर आपके बालों की क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब है और आप कम समय में चाहती हैं कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिले तो आप इस तेल का रात में ही इस्तेमाल करें, वरना तो आप जो है इसको अगर दिन में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप इस तेल को कम से कम 2 घंटे तो ज़रूरी ज़रूरी रखना होगा। अगर आप इतना नहीं रख पाएंगे तो रिज़ल्ट आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपको हेयर वॉश करना है तो उसके 5 मिनट पहले ही इस तेल को लगा लिया और आप सोचें कि ये फ़ायदा करेगा, नहीं, ऐसे आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो कोशिश करिए कि इस तेल का आप जो है रात में ही इस्तेमाल करें, क्योंकि रात में अगर आप लगाएंगे इस तेल को, overnight अपने बालों में रखेंगे तो आपके बालों को जो है अच्छे से पोषण मिलेगा, अच्छे से आपके सारे बाल जो है रिपेयर होंगे, जो कि आपके 30 मिनट में नहीं हो पाएंगे। ठीक है, एप्लीकेशन देख लीजिए। आपको पहले अपने बालों में अच्छे से कॉम करना। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल है तो आपको पहले कॉम करना, अच्छे से कंघा करना है और उसके बाद ही इस तेल का इस्तेमाल करना है। अगर जैसे आप कंघा नहीं करते हैं और आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है और आप ऑयलिंग कर लेते हैं तो आपका हेयर फॉल जो है और ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर आप कहेंगे कि इस रेमेडी को लगाने से जो है हमारे बाल गिरने लगे हैं। तो ये आप गलती ना करें, तेल लगाएं तो आपको इस, अगर आपका हेयर फॉल भी नहीं है ना तो भी आप अपने बालों को अच्छे से काट लीजिए। उसके बाद जो है मांग कर करके जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ ऑयल, आप उस तरीके से इस तेल को लगा लीजिए। अगर जैसे आप overnight रखने में कंफर्टेबल नहीं है तो दिन में कम से कम आप 2 से 3 घंटे तो ज़रूर से ज़रूर इस तेल को रखिए। अगर आप इस तेल और इस तेल को लगाते जाएं और अच्छे से मसाज भी करते जाएं। अगर आप मसाज भी करते जाएंगे तो इससे ब्लड सर्कुलेशन होगा, उससे जो है आपकी जो बालों की ग्रोथ है वो बूस्ट होगी, है ना। तो अच्छे से तेल को अपने पूरे स्कैल्प में लगाएं, पूरे बालों की लेंथ में लगाएं, अच्छे से लगाना है आपको, जैसे मैं लगा रही हूँ इस तरीके से। हम क्या करते हैं, हम अपने स्कैल्प में लगा लेते हैं और हम बालों की लेंथ पे बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं। अगर आप अपने बालों पे ध्यान नहीं देते हैं, रूखे रखते हैं अपने बालों को, तो वहाँ से जो है दो मुँहे बाल होने की समस्या शुरू हो जाती है। तो ये गलती आप ना करें। जब भी तेल लगाएं या कोई सा भी तेल आप लगाएं तो आप अपने बालों की लेंथ में ज़रूर से ज़रूर लगाएं ना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अच्छे से तेल लगाने के बाद आपको जो है शैम्पू से वॉश कर लेना है। आप कोई से भी शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आप यूज़ कर रहे हैं। अच्छे से आपको उंगलियों से, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, इसी तरीके से मसाज कर करके ही आपको अपने बालों को क्लीन करना है, अच्छे से वॉश करना है। कंडीशनर भी लगा सकते हैं अगर आपका मन है तो। अगर कंडीशनर लगाने का मन नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं।
रिज़ल्ट आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। नेचुरल तरीके से ही आपको अपने बालों को सुखाना है। कोशिश ये करिए जितने भी हीट वाले प्रोडक्ट हैं उनसे दूर रहिए अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ख़राब हैं तो। नेचुरल तरीके से ही बालों को सुखाएं और इस रेमेडी को वीक में 2 बार 3 बार, जैसे भी आप, जब भी आपको हेयर वॉश करना हो तो इस तेल का इस्तेमाल करें। और इस रेमेडी से रिलेटेड कुछ पूछना हो तो मुझे कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए उन लोगों को जो बालों की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. और मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए, ये उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी जो अपने बालों की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और वो बजट में ही चाहते हैं कि ज़्यादा खर्चा ना हो और उनके बाल खूबसूरत हो जाएं। तो।